आप देख रहे हैं kahani kursi ki और एक बड़ी दिलचस्प कहानी इस वक्त बुन रही है, ऐसा लगता है महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र की राजनीति में हलचल। शरद पवार से मिलने पहुंचे अजित पवार। अजित पवार के साथ उनके सारे मंत्री विधायक भी हैं। कल भी अजित पवार ने मंत्रियों के साथ मुलाकात की थी शरद पवार से, तो 24 घंटे के अंदर अंदर ये दूसरी बार मुलाकात हो रही है। इससे पहले एक बार अजित पवार खुद परिवार से मुलाकात करने के लिए दो दिन पहले जा चुके हैं। हमारे सहयोगी संदीप इस खबर पर हमारे साथ हैं। संदीप, बार बार ये मुलाकातें चल रही हैं। समीर, अभी इस वक्त क्या खबर है?
बिल्कुल, इस वक्त हम वाईबी सेंटर के ठीक बाहर खड़े हैं और थोड़ी देर पहले शरद पवार दाखिल हुए हैं, लेकिन उसके पहले अजित पवार अपने सभी विधायकों के साथ और मंत्रियों के साथ वाईबी सेंटर पहुंच चुके हैं। कल जो हमने एक तस्वीर दिखाई थी जिसमें अजित पवार अपने आठ मंत्रियों के साथ, उसमें प्रफुल्ल पटेल शामिल थे, सुनील तटकरे भी पहुंचे हुए थे। मनाने की कोशिश की गई थी, अपनी पार्टी जो है एक साथ रहे इसके लिए कोशिश की गई थी। सभी ने चरण छूकर उनसे आशीर्वाद मांगा था और कहा था कि आप साथ में रहे। छगन भुजबल की जो बात सामने आई थी, उन्होंने चरण छूकर कहा था कि आप हमारे विट्ठल, मराठी में विट्ठल कहते हैं, यानी आप हमारे विश्व ईश्वर हैं। इस, इस संज्ञा देते हुए उन्होंने कहा था कि आप मान जाएं। लेकिन आज फिर एक कोशिश है, कवायद जो है एनसीपी के अजित पवार उनके साथ जितने विधायक हैं उनकी ओर से की जा रही है कि जो कदम उन्होंने उठाया है उस कदम को आशीर्वाद दें और सरकार में जिस तरीके से काम करने की वो कोशिश कर रहे हैं। और ये राजनीतिक गठबंधन है, खुद बीजेपी ने भी अपनी ओर से ये स्पष्ट कर दिया है, क्योंकि उस हम सभा को याद कर ले, गुरुवार को जो बीजेपी की हुई थी उसमें devendra fadnavis ने साफ तौर पे कहा था कि कहीं से भी ये वैचारिक गठबंधन नहीं है, ये राजनीतिक गठबंधन है। और ऐसे में एक बात हमें ये भी याद रखनी होगी, जब येवला में सभा के लिए शरद पवार गए हुए थे उस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक बात उन्होंने कही थी कि अगर महाराष्ट्र के भले के लिए अगर एक फुल फ्लेज सरकार अगर काम कर रही होती है तो उसमें बहुत ज़्यादा विरोध करने वाली कोई बात नहीं है।
जी।
ऐसे में अब शरद पवार क्या मान जाते हैं, क्योंकि कल की कवायद के बाद, कल की एक्सरसाइज के बाद शरद पवार माने तो नहीं थे, लेकिन एक बात उसके बाद सामने आई थी जब वो कल ही नासिक से आए हुए कुछ कार्यकर्ताओं से जब बातचीत कर रहे थे उस दौरान उन्होंने कहा था कि अब वो किसी भी पद को वो छोड़ेंगे नहीं, पद पर बने रहेंगे। और इसके अलावा आने वाले समय में इस तरह के गठबंधन जो बना है, सरकार में शामिल हो, वो उन्हें मान्य नहीं है, उन्होंने कहा था। लेकिन अब फिर से एक बार अजित पवार जो है अपना एजेंडा कहीं तो क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उसके पहले ये तस्वीर दिखा देना लाज।
ठीक है, ये हालांकि लेकिन इसमें बहुत से लोगों को हैरानी भी हो रही होगी कि जिस किस्म की बातें अजित पवार ने शरद पवार के लिए कहीं रिटायर हो जाइए, बहुत समय समय हो गया, पिछहत्तर में तो ये रिटायर हो गए और अधिकारी भी रिटायर हो जाते हैं, आप कब रिटायर होंगे, उस सब के बाद उनको उम्मीद है कि शरद पवार मान सकते हैं। और ये लगातार ऐसा लग रहा है कि तीसरी कोशिश है अजित पवार की तरफ से कि किसी तरह शरद पवार को भी अपने साथ ले आए। क्या शरद पवार ने कभी कोई ऐसा हल्का सा भी कोई सॉफ्ट कॉर्नर दिखाया अभी तक?
देखिए, मुझे ऐसा लग रहा है कि सिर्फ अजित पवार ही नहीं, शरद पवार का जो परिवार है और जो पवार परिवार है बहुत बड़ा परिवार है। ये परिवार के अंदर भी पिछले सात आठ दिनों से इस बात की गुंजाइश देखी जा रही है और कोशिश की जा रही है कि परिवार टूटे नहीं, पार्टी टूटे नहीं और आपस में ये फिर से एक हो जाए।
एक बार जरा बता दीजिए परिवार में कौन कौन है।
देखिए, शरद पवार सब मिला के ग्यारह भाई बहन है, जिसमें आठ भाई है और तीन बहन है इनके परिवार की, और शरद पवार चौथे नंबर के सदस्य भाइयों के बीच में। और बेसिकली शरद पवार खुद जब यंग एज से बहुत कम उम्र में राजनीति में सक्रिय हो चुके थे, उसके बाद से पूरे परिवार को एक तरीके से अगर किसी ने संभाला है तो वो शरद पवार है। बाकी लोग कुछ एग्रीकल्चर में, कोई सीए बना, कोई दूसरे व्यवसाय में गया, लेकिन सब पूरे परिवार को जो सहयोग करना चाहिए था, चाहे उनकी पारिवारिक समस्या हो, चाहे उनके कैरियर की समस्या हो या उसमें उनके आगे बढ़ाना हो, सब शरद पवार पर निर्भर है और शरद पवार ने पूरे परिवार को स्टेब्लिश किया है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अब परिवार शरद पवार से फिर इस, इस बात की कोशिश कर रहा है कि अजित पवार और शरद पवार एक होकर आ जाए। तो मुझे ऐसा लगता है कि अजित पवार चाहते हैं कि शरद पवार कल जो बैठक हो रही है, आज और कल जो बेंगलोर में विपक्ष की बैठक हो रही है, उसमें शरद पवार न जाए। तो हो सकता है कि अंतिम समय में शरद पवार कल इस बैठक में न जाए।
देखिए वो आज तो नहीं जा रहे हैं, ये कंफर्म है, लेकिन उन्होंने ये कह दिया मैं कल जाऊंगा।
सुप्रिया, लेकिन हो सकता है कि कल सुप्रिया सुले, दो कारण भी हो सकते हैं, क्योंकि शरद पवार की वाइफ की तबीयत भी बहुत काफ़ी खराब चल रही है, अभी सर्जरी हुई है, तो ऐसी स्थिति में बेटी और पिताजी दोनों कैसे जा सकते हैं? किसी एक को तो मुंबई रुकना पड़ेगा। अगर शरद पवार रुकते तो हो सकता है कि सुप्रिया सुले और जितेंद्र आव्हाड कल बैंगलोर, बैंगलोर में मिले। ये हो सकता है कि शरद पवार जाए और सुप्रिया सुले कल बॉम्बे में अपनी माँ के पास रुके।
नहीं, अभी आपने कहा कि अजित पवार की कोशिश है कि वो बैंगलोर ना जाए, मतलब बैंगलोर अभी रोक भी लेंगे क्या, इससे क्या हासिल हो जाएगा?
बिल्कुल, क्योंकि अजित पवार कल, इसलिए कि अजित पवार कल एनडीए की बैठक में दिल्ली आ रहे हैं, अजित पवार और प्रफुल्ल पटेल आ रहे हैं, तो ये बताने की कोशिश करेंगे कि पार्टी है क्या और मैं बेसिकली एनडीए में आ रहा हूं और एनसीपी का नेता मैं हूं, तो हम एनडीए का हिस्सा बन गए।
वो तो जब तक खुलकर शरद पवार ये नहीं कहते थे कि चलिए मैं आपके साथ हूं, अजित पवार के साथ, तब तक कोई मतलब नहीं।
मुझे ऐसा नहीं लगता कि शरद पवार अभी ये बात कहेंगे कि मैं आपके साथ हूं और उनको कोई आशीर्वाद देंगे। इनकी तरफ से पूरी कोशिश जारी है कि किसी भी तरह से शरद पवार को मनाया जाए, लेकिन शरद पवार, मुझे ऐसा लगता है कि फिलहाल वो अभी अजित पवार के साथ जाने की मूड में नहीं है, उन्होंने अपना स्टैंड अभी अलग लेके रखा हुआ है।
बार बार लेकिन जाकर के चरण वंदना उनकी हो रही है, मनाने की कोशिश हो रही है, मनाना आपको लगता है इस स्टेज पर मुमकिन भी है? हर्षवर्धन जी,
देखिए, राजनीति जो इस वक्त चल रही है इसको आप शरद पवार की तरह से देखिए। ये वही हो रहा है जो शरद पवार की प्रिय राजनीति है। कहते हैं ना कि दिखते उसके रहे हो उसके गए, यही वाली राजनीति शरद पवार करते रहे। और अजीत पवार ने, मैं ये कहूंगा कि उसमें प्रवीणता हासिल कर ली है। वैसे जो संगीत वगैरह से करते हैं वो प्रवीण और प्रभाकर, उनको डिग्री मिलती है, तो अगर राजनीति के प्रवीण और प्रभाकर कहें तो ये अजीत पवार शरद पवार हैं। अब आप इसको ध्यान से देखिए, देखिए ये खेमे पूरी तरह से बट गए। अजीत पवार साफ साफ कह रहे हैं कि अब आप चाचा जी रिटायर हो जाइए, बहुत हो गया, कितना कितने समय तक, कभी तो बस कीजिए। लेकिन वो ये भी जानते हैं कि चाचा जी वो व्यक्ति हैं जो कम से कम इस पार्टी के कैडर को वही दिखते हैं। इसीलिए प्रफुल्ल पटेल भी कह रहे हैं हमारे भगवान हो गए, छगन भुजबल भी जाकर पांव पर गिर जा रहे हैं। और यही वो लोग थे जिन्होंने मुंबई एजुकेशन ट्रस्ट में जब इनकी बैठक थी तो कहा था कि इन्होंने तो ये बुरा किया, ये बुरा किया, ये बुरा किया। अब वो उनको एक तरह से उस असहज स्थिति में डाल रहे हैं जिसको मैं मैं अपने शब्दों में कहूं देशज में तो जबरा मारे और रोवे न दे। भतीजा है जाके पैर पे गिर जाता है, बाहर निकल के वो उप मुख्यमंत्री है।
जो सिपा सालार था वो जाके शॉल उड़ा रहा है, बाहर है वो पार्टी का कार्यकारी अध्यक्ष है, वो मंत्री है, वो आरोप लगाता है और जाके कहता है आप हमारे विट्ठल हैं छगन भुजबल। तो कुल मिलाकर ये उस राजनीति में शरद पवार फंस गए। और इस उम्र में आदमी कितना भी कहे कि मैं बहुत कड़ा हूं, सख्त हूं, कुछ भावनात्मक भी हो जाता है ना, पिघलता भी है आदमी। और मुझे लगता है कि अजीत पवार अब उसका लाभ लेना चाह रहे हैं जो अभी तक भतीजे के तौर पर उनके ऊपर शरद पवार दबाव बनाते हैं, निश्चित तौर पर।
तो थोड़ा तो फैमिली प्रेशर, उसके उसके बाद थोड़ा उम्र का असर, ये सब भी होगा उनके ऊपर। और उनको आगे भी दिख रहा है कि उनकी बेटी की राजनीति वो भी दाव पर है और अजीत पवार ताकतवर तो हो ही गए हैं, अब सरकार में भी आ गए हैं। क्या शरद पवार किसी तरह आपको लगता है कहीं, कहना नहीं चाहता लेकिन घुटने टेक दें?
देखिए, ऐसा है कि भारत जो है, भारत की संस्कृति बड़ी प्राचीन है। हमारे ऐसी परंपराएं रही हैं। महाभारत के युद्ध में भी दिन भर लड़ते थे और शाम को जो है जब शिविर में कौरव जाते थे, भीष्म पितामह और द्रोणाचार्य से आशीर्वाद लेने, पांडव जाते थे, पांचों भाई आपस में बैठते थे। विभीषण राम के साथ थे, लेकिन रोज रात को लंका जाते थे अपने परिवार से मिलने और खबर ला के इधर भी दे देते थे। तो यहाँ आना जाना इस तरह से जो है, ये भारत की संस्कृति में बड़ा नई बात नहीं है।
अच्छा, फडणवीस साहब को भी डर लगता होगा इस बार ये बनने गए कहीं रही ना जाए वहां पर, लौट के भी आएंगे कि नहीं आएंगे।
और फडणवीस साहब भी हाँ मतलब तो मैं कह रहा हूं कि मुझे लगता है कि नहीं, हाँ, शिंदे तो रही जाए, मैं तो पहले ही कहता था इन भरोसे काबिल नहीं है, दोबारा धोखा खा गए आप।
नहीं, और शिंदे सोच रहे होंगे रही जाए, रही जाए।
तो देखिए, मुझे लगता है कि इसमें दो, जो हर्षवर्धन जी ने बात कही है और या समीर जी ने कही है, बात लगभग वही है। दो चीज़ें हैं, एक तो दिखाने के लिए तो ये है भाई ताई काकी जो है शरद पवार जी की पत्नी की तबीयत ठीक नहीं है, उनको देखने जाना है, परिवार के अंदर एक इमोशनल वातावरण है और परिवार बड़ा एकजुट रहा है, महाराष्ट्र का बड़ा मजबूत परिवार है ये। और ये भी ग्राउंड जमीनी हकीकत अजीत अजीत पवार भी जानते हैं, सारे जानते हैं कि शरद पवार को माइनस करके वो लंबे समय तक एनसीपी की राजनीति नहीं कर सकते।
जी।
तो कहीं ना कहीं मतदाताओं को, कार्यकर्ताओं को भी मैसेज देना कि भाई हम तो शरद पवार जी को भगवान मान रहे हैं, अब वो हमारे साथ नहीं आते हैं तो हमारा कोई कसूर नहीं है, एक ये भी देना मैसेज है।
ठीक है,
और साथ में एक इमोशनल दांव भी खेलना, शायद चाचा मान जाए, शायद मान जाए।
शायद मानी जाए। चलिए आगे बढ़ते, ये तो महाराष्ट्र की सियासत की बात हुई। अब जरा एक खबर पाकिस्तान से आपको हम जरूर बताना चाहते हैं। पाकिस्तान में हिंदुओं के ऊपर क्या सितम होते हैं, कोई जग, ये तो जग जाहिर है, सबको मालूम है। लेकिन भारत में पाकिस्तान की एक महिला आई छुपकर, वहां उसने यहाँ नोएडा में रही रह रही हैं, यहाँ उन्होंने एक हिंदुस्तानी लड़के से शादी भी कर ली, अपने बच्चों को भी वो चार बच्चों को वहां से लिया। इसका सिला जो है वहां पाकिस्तान में हिंदुओं को कैसे मिल रहा है, ये देखिए कि वहां पर डकैतों ने एक डेढ़ सौ साल पुराने मंदिर को तोड़ दिया कराची में। इसके अलावा एक मंदिर में आ, मंदिर के ऊपर रॉकेट लॉन्चर से हमला किया गया, हिंदुओं के घरों के ऊपर रॉकेट लॉन्चर से हमला किया जा रहा है। ये बदला है इस बात का कि हमारे यहाँ की लड़की जो है तुम्हारे यहाँ वहाँ हिंदुस्तान चली गई और उसने एक हिंदू से शादी कर ली। इस किस्म की बातें वहां प्रचार करके ये हमले किए जा रहे हैं पाकिस्तान में। पाकिस्तान किस हद तक गिर सकता है उसकी शायद अब कोई सीमा नहीं रही। हर्षवर्धन जी,
नहीं, मुझे लगता है कि इस तरह की जब घटना आती है तो फिर से याद आता है कि भारत से बंट के पाकिस्तान हुआ, लेकिन भारत ने यहां रहने वाले लोगों के लिए और विशेष करके हिंदुओं के लिए आज तक कोई पक्का इंतजाम नहीं किया। आज भी अगर कोई हिंदू पाकिस्तान में प्रताड़ित हो जाए, अब अगर मंदिर तोड़ दिए जा रहे हैं, रॉकेट रॉकेट लॉन्चर उस पर हमला हो रहा है, तो आप कल्पना कीजिए कि जो सामान्य हिंदू होगा उसके साथ किस तरह का बर्ताव होता होगा। हर दूसरे चौथे ऐसे वीडियो जाते हैं कि कोई चौदह साल की, पंद्रह साल की, सोलह साल की लड़की है और उसको जबरदस्ती कोई एक अधेड़ उम्र का मुसलमान है वो शादी कर लेता है और वहां की कोर्ट भी उसको राहत नहीं देती। मुझे लगता है कि जब हम नागरिकता कानून की बात करते हैं, जब भारत पाकिस्तान संबंधों की बात करते हैं, जब हम कहते हैं कि शांति होनी चाहिए, तो यह मुद्दा उठाने पर कह दिया जाता है कि सांप्रदायिक है, कह दिया जाता है कि हिंदू मुसलमान किया जा रहा है, कह दिया जाता है कि देखिए ये तो दुश्मन बनाते हैं पाकिस्तान को, इस तरह की राजनीति होती है। लेकिन आज जब ये हो रहा है तो मुझे लगता है कि ये बहस फिर से नए सिरे से चलेगी और इस देश के लोगों को दिख रहा है कि एक तो सीमा हैदर आई जो अब कहती है कि मैं हिंदू हूं और उसको हर कोई कह रहा है ठीक है भाई प्रेम में चली आई चली आई, एजेंसियों का काम है, हम उन पर भरोसा करेंगे, लेकिन उसका रिएक्शन क्या है कि हमारे मंदिर तोड़ दिए जा रहे हैं, वहां जो हिंदू हैं उनके जीवन पर खतरा हो जा रहा है। तो यह बात जरूर चर्चा में नए सिरे से आ रही है और आनी भी चाहिए नागरिकता कानून वाली।
हालांकि मामला बिल्कुल दो इंडिविजुअल्स के बीच का है, दो बालिग लोगों के बीच का है। अब सीमा हैदर को यहाँ जो लड़का है वो जाकर के कोई भगा के तो लाया नहीं, वो महिला खुद आई और वो उसके चार बच्चे, आप समझ सकते हैं कि वो एक बालिग और एक समझदार महिला होगी, वो भाग करके यहाँ आई तो यहाँ उसको कोई नया भविष्य दिखाई देता होगा, बजाय कि पाकिस्तान में इस बात पर सोच सोच विचार हो कि ऐसा क्या हो रहा है कि हमारे यहाँ की एक लड़की को हिंदुस्तान इतना क्यों सुहा रहा है, वो धर्म बदलने के लिए भी अपना तैयार है, बस उसको किसी तरह पाकिस्तान से छुटकारा चाहिए, लेकिन उसके बदले में आप सजा दे रहे हैं वहां के हिंदुओं को।
देखिए, ये तो बहुत जहालत की बात है और खासकर जिन लोगों ने मंदिर पे हमला किया है, मुझे लगता है कि न वो धर्म को जानते हैं, न वो प्रेम को जानते हैं और वो मजहब को भी नहीं जानते। उनके लिए खाली एक कट्टरता और ये जहालत की एक लड़की, अब वो सीमा नाम की लड़की सीमा हैदर जो है, कोई ये भी आप सही कह रहे हैं कि भगा करके तो कोई गया हो धोखे से, उसको बहला फुसला करके सब बाग दिखा के ले आया और यहाँ उसके ऊपर अत्याचार हो रहे हैं और तो तो भी वो रिएक्शन करने के लिए वहाँ की सरकार है वहाँ पर। मुझे लगता है ये पाकिस्तान की सरकार की सबसे बहुत बड़ी विफलता है ये। जब सीमा हैदर का मामला हुआ और ये सारी चीज़ें थी और धमकियाँ आ रही थी, वो वहाँ जो डकैत जो है, हम लोगों ने सोशल मीडिया पर तस्वीरें देखी थी कि वो धमकी दे रहे थे, उसी वक्त पाकिस्तान की सरकार को वहाँ के मंदिरों, वहाँ के अल्पसंख्यक हिंदुओं और वहाँ के जो और जो इस तरह के संवेदनशील स्थान है उनकी सुरक्षा कड़ी कर देनी चाहिए थी और ऐसे तत्वों को के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए जो इस तरह की धमकी देते हैं, क्योंकि ये सीमा हैदर आई, किन परिस्थितियों में आई, कैसे आई, कहाँ से आई, क्या हुआ, ये जांच करना भारत की एजेंसियों का काम है या पाकिस्तान अपनी एजेंसियों से जांच करा ले वो तरीके से है।
नहीं, नहीं, अच्छा, या तो यहाँ कोई जश्न मन रहा हो कि वो बात देखिए आप एक मुसलमान लड़की को ले आओ और हिंदू बना दिया।
अच्छा, कोई जश्न नहीं, कोई मुद्दा या
नहीं, हम तो उल्टा सवाल पूछ रहे हैं अपने लोगों से कि दाखिल कैसे हुई।
यहाँ तो मुद्दा ही नहीं है। यहाँ तो ये है कि भाई अब सही करें, सीमा से कैसे बॉर्डर कैसे पार कर लिया उसने, सीमा ने सीमा कैसे पार कर ली, ये सवाल जो है ये तो हमारे अपने जांच का विषय है। और दूसरी बात ये है कि ये कोई देखिए, ये चूंकि नोएडा, ग्रेटर नोएडा में मसला इसलिए इतना बहुत ज़्यादा उसमें आ गया। जो सीमावर्ती गांव है ना पाकिस्तान और भारत की सीमा में, जो गुजरात बॉर्डर या राजस्थान बॉर्डर में, वहाँ ये सब बहुत आम बात है। इधर की लड़की की शादी इधर हो जाना, उधर की लड़की चले जाना, क्योंकि उनका मिलना जुलना वो काफ़ी वो पोरस बॉर्डर है, तो कई बार जो है इस तरह का।
नहीं, सर, अब
लेकिन यहाँ ये बड़ा मामला बन गया।
वहां इस वक्त ये पच नहीं रहा कि आपने बिल्कुल ठीक कहा, दिल्ली नोएडा मीडिया का भी हब है तो ज्यादा मीडिया का शोर हो रहा है इस पर।
मीडिया का सेंटर राजधानी है देश की, एनसीआर जो है
नहीं, दूसरा ये दिख रहा है कि अब वो लड़की यहाँ आ गई, अब वो कह रही पाकिस्तान में नहीं जाऊंगी, वो कह रही पाकिस्तान में बुरे हालात हैं, वहां पर आटा नहीं मिलता, ये नहीं मिलता, और फिर वो यहां पर आरती करती हुई आपको दिखाई दे रही है, टीवी पर दिखाई दे रही है।
तो सही है। जाहिर है, जाहिर है जब वो उस लड़के को स्वीकार किया है उसने, सचिन नाम है शायद उसका, तो जो उसके घर का रीति रिवाज है, जो परंपराएं हैं, वो उसको स्वीकार कर रही है, अपने मन से स्वीकार कर रही है, कोई जबरदस्ती थोड़ी उसको करवा रहा है कि आरती करो।
सचिन,
अगर उसको अच्छा लग रहा है तो कर रही है, इसमें क्या दिक्कत है भाई।
इसमें एक इंटरेस्ट इसमें एक इंटरेस्टिंग पॉइंट मैं जोड़ना चाहता हूँ कि देखिए, जब शिखर सम्मेलन हुआ था आगरा में, परवेज मुशर्रफ आए थे, तो अटल बिहारी वाजपेयी तो प्रधानमंत्री थे, तो रात को जब अटल बिहारी वाजपेयी, परवेज मुशर्रफ और जसवंत सिंह बैठे हुए थे, तो अटल जी ने परवेज से कहा था कि भाई आपके यहाँ तो हमारी जन हिंदुओं की जनसंख्या भी कम हो रही है और हमारे मंदिरों की जनसंख्या भी आपके यहाँ कम हो रही है, तो दोनों का आप ध्यान रखिए, मंदिर भी बने रहे और जनसंख्या भी हमारी सुरक्षा मिलती रहे। तो मुझे लग रहा है कि उस दौर से लगातार भारत को इस बात की चिंता रही और उस समय से पाकिस्तान लगातार भारतीय जो वहाँ लोग समुदाय है उनके ऊपर अत्याचार करता रहा, मंदिरों को तहस नहस लगातार करता रहा। तो मुझे लग रहा है कि आज जब सीमा हैदर आ चुकी है और ये हो रहा है, तो ये पाकिस्तान सरकार की जिम्मेदारी है कि वहाँ के लोगों को भी सुरक्षा दे, हिंदुओं को, और हिंदुओं के जो मंदिर है, पौराणिक मंदिर है, पुराने मंदिर, उनके आस्था का केंद्र है, उन्हें पूरी सुरक्षा दे। रॉकेट लॉन्चर मारकर अगर मंदिर गिराया जा रहा है तो आप देख सकते हैं कि वहाँ प्रशासन की कितनी उनको सहूलियत है या प्रशासन उनके साथ कितना खड़ा है कि उस पर किसी तरह का कोई मतलब प्रशासन का बयान तक नहीं आ रहा है इस चीज को लेकर
बिल्कुल,
पाकिस्तान में एक समस्या और हो गई है।
विदेश मंत्रालय का।
पाकिस्तान में जिस तरह से कट्टरपंथियों का दबदबा बढ़ा है, तो जो वहाँ मानवाधिकार कार्यकर्ता थे, इसमें अस्मा जहांगीर जैसे लोग, कई लोग जो इस तरह के मुद्दों पे,
अंसार बर्नी,
अंसार वर्दी
अंसार बर्नी, इस तरह जो बिल्कुल खुलकर स्टैंड लेते थे, ऐसे लोगों की तादाद भी कम हो गई है।
कम हो गई है।
इस तरह की जो है, जो जनमत बनाते थे, तो वो भी एक समस्या है। मुझे लगता है कि एक तरफ तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री, वजीर आजम हमारे शहबाज शरीफ साहब या दूसरे उनके मंत्री बड़े बड़े दावे करते हैं दुनिया में जाके, और संयुक्त राष्ट्र संघ में जाके भारत पर जो है दुनिया भर के आरोप लगाते हैं। पहले अपने आईने में झांक के देख लें कि वो अपने अल्पसंख्यकों के साथ क्या कर रहे हैं।
बिल्कुल।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।